नमस्कार, मैं हूं जयश्री नागदा और आप देख रहे हैं सीबीसी न्यूज़ राजस्थान। निकाय चुनाव अचानक से सामने आ गए। ऐसे में कई मामले ऐसे अचानक सामने आ रहे हैं जिसको लेकर कई सवाल खड़े हो रहे हैं। salumber से जो मामला सामने आया है वो भी सवाल खड़े कर रहा है, लेकिन कमाल की बात यह है कि salumber का प्रशासन या यूं कहें कि salumber के एसडीएम साहब बहुत बिजी हैं, वो जवाब नहीं दे सकते। पत्रकार उनसे सवाल करे तो तब ही उनके जवाब इतने बेरुखे होते हैं, तो फिर आम जनता के साथ तो उनके सलूक के कहने ही क्या। चलिए खैर, पहले आपको मुख्य खबर से रूबरू करवा देते हैं। जितेंद्र कुमार जोशी salumber से 11 किलोमीटर दूर बामनिया के रहने वाले हैं। salumber में व्यवसाय करते हैं, साथ ही राजनीति में भी सक्रिय हैं। वैसे तो भाजपा समर्थित हैं। जितेंद्र कुमार जोशी का आरोप है कि 6 महीने हो गए हैं उन्हें एसडीएम सहित अन्य प्रशासनिक अधिकारियों के चक्कर काटते काटते उनका नाम वोटर लिस्ट में नहीं जोड़ा जा रहा है। जितेंद्र कुमार जोशी का कहना है कि ऐसा लग रहा है कि मेरे विरोधियों की मिलीभगत से मुझे अपने लोकतांत्रिक अधिकार से वंचित रखा जा रहा है। salumber के पास बामनिया का रहने वाला हूं, लेकिन मेरा व्यवसाय पिछले 10 सालों से salumber में है। यहां पर मैं किराए से रहता हूं। वोटर लिस्ट में मेरा नाम बामनिया में था, जहां से मैंने कटवा दिया और salumber में जुड़वाने के लिए आवेदन किया हुआ है। 6 महीने हो गए, बीएलओ द्वारा सर्वे भी करवा दिए, बावजूद इसके तहसीलदार और एसडीएम द्वारा अप्रूवल नहीं दिया जा रहा है। जो जो मुझसे कागजात मांगे मैंने उसका सबमिट भी किया, इसके बावजूद मेरा नाम वोटर लिस्ट में नहीं जोड़ा गया। जोशी का कहना है कि उन्होंने राजस्थान सरकार को भी पत्र लिखा, निर्वाचन आयोग को भी पत्र लिखा और जिला निर्वाचन अधिकारी यानी कि जिला कलेक्टर को भी इस बारे में अवगत करवा दिया है, फिर भी कोई कार्रवाई नहीं की गई। निकाय चुनाव में चुनाव लड़ना चाहता हूं या मतदान भी करना चाहता हूं तो नहीं कर सकता। मतदान करना या चुनाव लड़ना मेरा लोकतांत्रिक अधिकार है, जिससे मुझे वंचित रखा जा रहा है। जितेंद्र कुमार ने वोटर लिस्ट में नाम जुड़वाने के लिए की गई प्रक्रिया की सारी पत्रावली सीबीसी को उपलब्ध करवाई, जो उन्होंने पिछले 6 महीने में उन्होंने प्रशासन और सरकार को दिए हैं। सुनिए इस मामले में खुद जितेंद्र जोशी क्या कहते हैं।
मैं जितेंद्र रामेश्वर जोशी, निवासी salumber से, मैं विगत 6 महीने से चुनाव आयोग को एप्लीकेशन दे रहा हूं कि मेरा नाम यहाँ salumber जोड़ा जाए। मैं व्यवसायिक कारणों से 10 वर्षों से salumber में निवास कर रहा हूं, पर द्वेषतापूर्ण तहसीलदार और एसडीएम द्वारा मेरा नाम नहीं जोड़ा जाना, मुझे बार बार अपमानित किया जा रहा है वहाँ से। मैं सभी तरह से डॉक्यूमेंट दे चुका हूँ। मैंने इस बात का संज्ञान मैंने मुख्यमंत्री महोदय को भी मेल भी किया है और उनको पत्र द्वारा भी सूचित किया। चुनाव आयोग जयपुर, चुनाव आयोग दिल्ली, कलेक्टर साहब, अपने आयुक्त साहब, सबको मैंने इसका मेल किया है, लेकिन किसी ने कोई संज्ञान लिया नहीं इस बात के लिए। और मैंने अभी भी अभियान में इनके जैसे सब डॉक्यूमेंट दे जमा करा चुका हूँ, नाम कटाने की पूरी प्रोसेस हो चुकी है, ऑनलाइन दे चुका हूँ। और तहसीलदार और ये सब इन द्वेषतापूर्ण कारणों से मेरा नाम नहीं जोड़ रहे हैं।
तो मैं इस चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूं सरकार को और चुनाव आयोग को कि निष्पक्षता नहीं है, चुनाव आयोग निष्पक्ष काम करे और मेरा नाम जल्द से जल्द जोड़ा जाए। मैं इसके लिए बहुत सारा मानसिक प्रताड़ित हो रहा हूं और कृपया मुझे मदद की जाए। और इसके आगे मैं और इन पे आरोप भी लगा रहा हूं, जैसे इस तरह से चुनाव अगर ये करेंगे तो निष्पक्ष चुनाव होने की संभावना नहीं है salumber में, जो अभी निकाय चुनाव होने वाले हैं अभी ये किसी दल के अधीन काम करते हैं और इसका पूरी तरह से जांच की जाए इसकी, और तब तक चुनावों के लिए भी कुछ संज्ञान लिया जाए और मेरा नाम जल्द से जल्द जोड़ा जाए।
तो सुना आपने ये जितेंद्र जोशी का क्या कहना है। अब इस मामले को लेकर जब हमने प्रशासन के जिम्मेदार से पूछना चाहा और salumber एसडीएम मणिलाल तरगड़ से बात करनी चाहिए तो एक बार तो तीन तीन बार कॉल करने पर उठाया नहीं। हमने भी सोचा कि बड़े अधिकारी हैं, साहब हैं, व्यस्त होंगे, कल नहीं उठा सकते होंगे। हमने अगले दिन यानी कि आज सुबह फिर से कॉल लगाकर इसकी वजह पूछनी चाहिए तो उनका जवाब क्या था आप खुद ही सुनिए।
हेलो, एसडीएम साहब से बात हो रही है मेरी?
हाँ हाँ बोलो।
सर मैं जयश्री नागदा बोल रही हूँ सीबीसी न्यूज़ से।
अरे भैया क्या बात है, मुझे बताओ। हम अभी बिजी हैं, बताओ क्या करना है।
हाँ, बिजी हैं तो एक केस के रिगार्डिंग बात करनी है सर।
हाँ तो आप ऑफिस में आके बात करना, अभी हम मीटिंग में जा रहे हैं, ठीक है।
सुन लिया, जब अधिकारी ही ऐसा जवाब दें, बिना सवाल सुने ही ऑर्डर सुना दें कि ऑफिस आ जाना, तो आम जनता की क्या सुनते होंगे। लेकिन खैर कोई नहीं, हमारा काम है सवाल करना। वो चाहे जवाब दे या नहीं दे, वो चाहे कॉल उठाएं या ना उठाएं, चाहे ऑफिस आ जाना, ये बिना सोचे समझे कि जो पत्रकार उदयपुर या जयपुर से बात कर रहा है बस कह दिया कि ऑफिस आ जाना और बिना कुछ सुने कॉल काटते रहें। हम तब भी सवाल पूछते रहेंगे। अगर आप YouTube पर देख रहे हैं तो CBC news wire का चैनल सब्सक्राइब करिए, पास में दिख रहे बेल आइकन को भी दबाइए ताकि जब भी हम आपके लिए कोई खबर, कोई जानकारी लेकर आए तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो सीबीसी वायर का पेज लाइक करिए। अगर आप इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं।